डॉक्टर शलभ बंसल, रेडियोलॉजिस्ट, जो 20 वर्षों से हेल्थ केयर में एक सुप्रसिद्ध नाम है, जिन्हें देश व विदेश में क्रॉस सेक्शनल इमेजिंग करने का अनुभव प्राप्त है और अपने इसी अनुभव और एक्सपर्टीज के साथ डॉक्टर बंसल लेकर आए हैं एक state of the art diagnostic centre. बड़ों को मशीनों द्वारा उत्पन्न अत्यधिक शोर से होने वाली दिक्कतों जैसे क्लॉस्ट्रोफोबिया व एंग्जाइटी को ध्यान में रखते हुए हमने एक hi tech audio visual MRI system लगाया है। Tesla imaging and diagnostic centre.
Meerut के 22 साल के क्षितिज शर्मा एशिया के ऐसे पहले पर्वतारोही बन गए हैं जिन्होंने लद्दाख में 5995 फीट ऊंचे पर्वत पर सूर्य नमस्कार करके इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपना नाम दर्ज कर लिया है। इतना ही नहीं, 22 साल के क्षितिज करीब 5600 फीट की ऊंचाई पर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाने वाले पहले भारतीय भी बने हैं। हम आपको बता दें कि मेरठ के गंगानगर की एक सोसाइटी में रहने वाले क्षितिज गुरुग्राम से एविएशन में MBA कर रहे हैं। बातचीत के दौरान 22 वर्षीय पर्वतारोही क्षितिज ने बताया कि जो लक्ष्य उन्होंने अपने खुद के लिए चुना था वो बेहद ही चुनौतियों भरा था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और वो ये ठान कर आए थे कि कुछ करके दिखाना है। ठिठुरन भरी सर्दी में आकाश से बिजली गिरी और क्षितिज का सारा सामान क्षतिग्रस्त हो गया। बहुत चोटें भी आई, लेकिन क्षितिज ने फिर भी हार नहीं मानी। लद्दाख में मार्खा वैली के पास कामिया का वन पहाड़ पर 5950 फीट की ऊंचाई पर योग क्रिया की और उसमें वो कामयाब भी रहे। इसके साथ ही इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में क्षितिज का नाम दर्ज हो गया। वहीं दूसरा रिकॉर्ड उन्होंने 5600 फीट पर वाद्य यंत्र बजाकर बनाया था। क्षितिज का कहना है कि योग को प्रमोट करने की जरूरत है और इसी के लिए उन्होंने इतनी ऊंचाई पर जाकर योगाभ्यास किया था। उन्होंने बताया कि पर्यावरण की सुरक्षा को उपाय बेहद जरूरी है। ग्लेशियर पिघल रहे हैं, प्रदूषण पर काबू पाने के लिए सरकारों को कोशिश करनी चाहिए। उन्होंने कहा कि उन्होंने आगामी समय के लिए भी कुछ लक्ष्य निर्धारित किए हैं, इसके लिए वो लगातार खुद को तैयार कर रहे हैं। वहीं क्षितिज के माता पिता अपने बेटे की इस उपलब्धि से बेहद खुश हैं। बातचीत के दौरान दोनों बेहद ही भावुक हो जाते हैं। उनका कहना है कि उनके बेटे ने परिवार के साथ साथ मेरठ का भी मान बढ़ाया है। अभी के लिए इतना ही। हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
Vardhaman Academy, an English medium co-educational senior secondary school. Classes from nursery to 12th. Smart classrooms, Wi-Fi computer lab, advanced maths and science labs, well-stocked library, best environment for games, yoga and music. Vardhaman Academy, Railway Road, Meerut.